तो RSI में ये 70 पे मैं ले भी लेती तो ये फेक trade था, फंसने का चांस था। तो मनी फ्लो विथ RSI के कॉम्बिनेशन से मैं कितने आराम से इस trade से बच के निकल गई। जो मुझे एंट्री करवा रहा था इन बाइंग साइड, मैं उससे बच के निकल गई। तो RSI 70 के ऊपर जाएगा या नहीं, उसका इंडिकेशन मुझे मनी फ्लो से मिल जाता है। तो मैं एक स्टेप एडवांस ले लेती हूँ। MFI money flow index, बहुत डिफरेंस नहीं है, RSI जैसा ही है, लेकिन इसके जो पैरामीटर्स बाय डिफ़ॉल्ट है ना, वो 80-20 है। तो हम यहाँ पे इंडिकेटर में MFI डालेंगे, money flow index. Theory part तो बुक में मिल जाएगा, हम प्रैक्टिकल पार्ट पे कंसंट्रेट करते हैं और मनी को कैसे इनफ्लो में लाते हैं उस पे कंसंट्रेट करते हैं। तो ये Money Flow Index और इसकी सेटिंग्स में मैं थिकनेस और जैसा मैंने कहा था मैं इसका पैरामीटर चेंज नहीं करूंगी, जो 80-20 है वही रहेगा। अब इसमें भी वही चीज़ है कि जब ये 80 के ऊपर जाता है तो स्पीड ले लेगा। अगेन मेरा फंडा बिल्कुल क्लियर है कि मेरे लिए 80 के ऊपर वो स्पीड वाला जोन है और 20 के नीचे भी स्पीड वाला जोन है नेगेटिव साइड में, 80 के ऊपर पॉजिटिव साइड में। इसको मैं RSI के साथ यूज़ करती हूँ। कभी मैं MACD नहीं यूज़ करके RSI भी यूज़ करती हूँ इसके साथ में। कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं। खास करके मैं इसे RSI के साथ कब यूज़ करती हूँ, MACD तो मैंने आपको बता दिया मैं RSI के साथ कब यूज़ करती हूँ, लेकिन MFI को RSI के साथ कब यूज़ करती हूँ वो मैं आपको बताती हूँ। तो MFI जो है 80 के ऊपर पहले जाएगा और RSI 70 के ऊपर बाद में जाएगा। तो RSI 70 के ऊपर जाएगा या नहीं उसका इंडिकेशन मुझे मनी फ्लो से मिल जाता है। तो मैं एक स्टेप एडवांस ले लेती हूँ। आप ये भी कह सकते हो कि आप 60-40 RSI भी ले सकते हो, लेकिन बात सही है, मैंने कहा ना मैं पैरामीटर चेंज नहीं करती हूँ, मैं पैरामीटर वही 70-30 रखूँगी। अब ये हो सकता है कि वो टाइम पे RSI 65 भी हो सकती है, 68 भी हो सकती है, 63 भी हो सकती है और 58 भी हो सकती है। तो फिर इसीलिए पैरामीटर मैं वही रखूँगी। तो यहाँ पे 80 के जैसे ही ऊपर जाएगा मेरी गाड़ी एक्सप्रेस हाईवे पे आएगी, लेकिन ये 80 के नीचे आएगा, मैं प्रॉफिट यहाँ पे बुक नहीं करूँगी, मैं अब RSI पे स्विच कर जाऊँगी और RSI जब 70 के नीचे आएगा ना तब मैं प्रॉफिट बुक करूँगी। सेम वे ये 30 के नीचे गया, मैं शॉर्ट में आ जाऊंगी, लेकिन प्रॉफिट कब बुक करूंगी? जब RSI 30 के ऊपर आएगा। तो अब मैं यहाँ पे फिर से RSI को लेकर आती हूँ और एक बार हम इसे स्क्रीनशॉट से समझते हैं।
अगर आप इस video को देख रहे हैं तो I am sure आप मार्केट्स में सक्सेसफुली trade करना चाहते हो। अलग-अलग टाइप के कैंडलस्टिक और चार्ट पैटर्न समझना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही पैटर्न्स आपको सही एंट्री और एग्जिट लेने में हेल्प करेंगे। Jyoti Bhudiya मैम ने Upsurge.club के technical analysis course में chart patterns, indicators, trend lines और स्टॉक सिलेक्शन जैसे कई important topics in detail cover किए हैं। According to our 10,000 plus learners, ये आपके trading जर्नी को फास्ट ट्रैक करने में काफी हेल्पफुल हो सकता है। तो आज ही डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और technical analysis सीखिए। Now let's get back to the video.
तो हम स्क्रीनशॉट से जब समझते हैं इसको, ये देखिए यहाँ पे ये पहले 80 के ऊपर गया है RSI, ये पहले 80 के ऊपर गया है क्या MFI, RSI उसके बाद गया है। वैसे अब एंट्री के लिए मैं MFI use करूँगी, एग्जिट के लिए RSI। तो ये पहले नीचे आ गया, RSI यहाँ पे आ रहा है, तो मुझे एंट्री इसके थ्रू यहाँ मिली, एग्जिट इसके थ्रू यहाँ मिली। लेकिन अगर मैं इसके साथ चलती तो मुझे एंट्री यहाँ पे मिलती और इसके साथ चलती तो मुझे एग्जिट यहीं पे मिल जाती। कहने को छोटा सा फ़र्क है, लेकिन जब ये बैंक निफ्टी का सवाल होता है तो 200-300 पॉइंट भी बड़ी वैल्यू रखता है। खास करके जब हम ट्रेडर्स लोग बैंक निफ्टी में 100-200 पॉइंट के लिए तो बड़ा-बड़ा trade कर जाते हैं, स्कैल्पर्स तो 20, 25, 50 पॉइंट में निफ्टी का पूरा काम कर जाते हैं। तो यही चीज़ यहाँ पर अभी एंट्री यहाँ पे हुई नहीं है, तो ये जो है, ये जो मुझे अब यहाँ पे देखिए मनी फ्लो 80 के ऊपर गया ही नहीं, नहीं गया ना, तो इसका मतलब मेरे लिए यहाँ पे trade एग्जिस्ट नहीं करता है। RSI गया, बट मैंने क्या कहा, entry मनी फ्लो से लूँगी, एग्जिट RSI से लूँगी। तो मनी फ्लो ने मुझे एंट्री दी ही नहीं, तो RSI में ये 70 पे मैं ले भी लेती तो ये फेक trade था, फंसने का चांस था। तो मनी फ्लो विथ RSI के कॉम्बिनेशन से मैं कितने आराम से इस trade से बच के निकल गई। जो मुझे एंट्री करवा रहा था इन बाइंग साइड, मैं उससे बच के निकल गई। मेरे लिए ये trade क्या था, not to trade. Market में trading बहुत मिलती है, बहुत trades मिल जाएंगे, लेकिन कौन सा trade नहीं करना है, when not to trade. अब मेरा एक जो मेन मनी फ्लो है, मनी बोलता है नहीं, RSI बोलता है यस, तो क्या करूं, नहीं ना, तो किसकी सुनना है, पैसे की या RSI की। भाव भगवान छे तो ये भाव, ये मनी, मनी इज गॉड, भाव इज गॉड, तो दोनों गॉड की ही सुननी है ना मुझे तो भाई, इसलिए यहाँ मैं बच गई। अब यहाँ देखिए मनी फ्लो 80 के ऊपर गया, नहीं गया, ये गया 70 के ऊपर गया, प्राइस क्या हुआ, ट्रैप कर देता ना मुझे। मतलब फिर से भाव भगवान है, पैसा भगवान है, RSI को ट्रैप करना आता है। तो ये जो कॉम्बिनेशन जब मैं यूज़ करती हूँ तो कब बाय trade नहीं लेना है वो क्लियर, एटलीस्ट अगर 10 trade है तो 8 trade में वो मुझे बचा के ले जाता है। बहुत है ना इतना, अगर बच गए तो 10 में से। अब यहाँ पे मनी फ्लो कब बता रहा है मुझे, 30 के नीचे यहाँ पे, तो मुझे सेल कब मिल रहा है, ये यहाँ पे सेल मिल रहा है, राइट। अब एग्जिट कब करना है, मनी फ्लो पे नहीं करना है, एग्जिट RSI की सुननी है। कभी पापा की सुनते हैं, कभी मम्मी की सुनते हैं, किसकी पहले सुनते हैं, जो अपने फेवर में बात करे उसकी सुनते हैं। तो trade लेने के लिए मनी फ्लो की सुनते हैं, एग्जिट करने के लिए RSI की सुनते हैं। तो RSI ने क्या किया, RSI ने मुझे यहाँ पे एग्जिट दिया। हो गया मेरा trade, मस्त beautiful trade combination, that is the beauty. यहाँ में और यहाँ में क्या फर्क है, RSI 70 पहले गया, मुझे RSI पहले 70 नहीं चाहिए, मुझे मनी फ्लो पहले 80 के ऊपर चाहिए, बाद में RSI 70 के इधर चाहिए। यहाँ पे मनी फ्लो पहले 30 के नीचे आया, बाद में RSI 30 के नीचे आया। अगर मनी फ्लो 30 के नीचे नहीं आता, RSI 30 के नीचे आता तो मैं trade नहीं करती थी। अंडरस्टूड? मतलब trade लेते टाइम पैसे की सुनना मनी फ्लो, एग्जिट होते टाइम RSI की सुनना, तो दोनों खुश रहेंगे और अपनी पॉकेट डेफिनेटली खुश रहेगी। इसे यहाँ भी देखते हैं। और बैंक निफ्टी में अगर मैं ऐसा दे दूं तो कितना अच्छा रहेगा। ये देखिए मनी फ्लो 80 के ऊपर नहीं है ना, RSI 70 के ऊपर गया है ना। अगर मैं इसमें trade करूं तो ट्रैप के पूरे चांसेस है, बच गई। अब यहाँ देखिए मनी फ्लो बाद में आया, यहाँ पे आया, राइट। मनी फ्लो यहाँ पे आ गया 80 के ऊपर, 81.35 का इसका कोऑर्डिनेट है। देखिए 81.35 पहले आ गया, मैं बाय करूं, यस। और वापस से एग्जिट कब करना है, यहाँ पे जब RSI 70 के नीचे आए। उसके बाद फिर से यहाँ पर और वापस यहाँ पर, और एग्जिट कब करना है, यहाँ पर, लेकिन मनी फ्लो ऊपर ही है, ठीक है। एग्जिट के टाइम पे RSI की सुनना, एंट्री के टाइम मनी फ्लो की सुनना। दो trade मिस हो गए चलेगा, लेकिन 10 में से 8 बार वो बचा लेगा रॉन्ग trade की एंट्री से। मार्केट में ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, trade कब नहीं लेना चाहिए। ये इम्पोर्टेंट नहीं है कि रोज trade मिले, ये इम्पोर्टेंट है कि कौन सा trade नहीं लेना चाहिए। और बैंक निफ्टी के लिए वो भी पैसा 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 पैसा, money flow with Bank Nifty is a superb combination where I use it. तो क्या कहते हो फ्रेंड्स, मज़ा आया?